नमस्कार साथियों, मैं आशीष और आप देख रहे हैं मेरे अपना channel ASATV INDIA। और आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि Phonepe UPI Payment Gateway इस तरीके की जो वेबसाइट है आप कैसे बना सकते हैं। बड़ा ही प्यारा लुक है। चलिए आपको इसका व्यू आपको दिखा देता हूं। Payment Gateway का जब ऑप्शन आएगा पे का तो वो कैसा दिखेगा। यहाँ पर आपको एक डेमो का सेक्शन है, इस पर हम क्लिक करके इस पे हम इंस्टेंट जो पेमेंट है वो भी हम करके यहाँ पर ट्राई कर लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर एक रुपये पे करेंगे, सबमिट। अब हम अपना फ़ोन पे ओपन करेंगे। यहाँ भी देख सकते हैं UPI Payment Gateway का बड़ा ही प्यारा लुक है। आप यहाँ पर गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, bhim upi, व्हाट्सअप, क्यूआर इन सारी चीज़ों से पेमेंट कर सकते हो। और इसका लुक भी देखो यार, वाकई बहुत ही खूबसूरत है। चलिए हम यहाँ पर लाइव आपको पेमेंट करके भी दिखा देते हैं। तो यहाँ पर मैं क्यूआर से पेमेंट करूंगा। सबसे पहले मैं अपना फ़ोन पे को ओपन कर लूंगा और यहाँ पर क्यूआर का एक सेक्शन है, सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे। ओके, अब इस क्यूआर कोड की मदद से हम पेमेंट करेंगे लाइव और इंस्टेंट होता है या नहीं। स्कैन किया, पे किया और लाइव यहाँ पर देखेंगे चेकआउट की वाकई कंफर्मली पेमेंट हो रहा है। पेमेंट तो मेरा डन हो गया। अब यहाँ पर भी लाइव देख लेते हैं। ये देखिए पेमेंट भी इंस्टेंटली रिसीव हो गया सक्सेसफुली। वाह, बड़ा ही इजी था ना। चलिए हम यहाँ पर सबसे पहले इसका सेटअप करने का तरीका और सबसे पहले हम इसका लॉगिन डैशबोर्ड देख लेते हैं। वाह, बहुत ही प्यारा डैशबोर्ड है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी चीज़ें आपको इजीली यहीं पर डैशबोर्ड पर ही देखने को मिल जाती हैं। अगर आप यहाँ से न्यू फ़ोन पे अकाउंट को कनेक्ट करना चाहते हैं, फ़ोन पे सेटिंग पर जाकर जो है आप अपना न्यू फ़ोन पे अकाउंट को जो है सेटअप कर सकते हैं। यहाँ पर मेरी मर्चेंट आईडी वगैरह सारी चीज़ें दिखाई दे रही हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे डेवलपर सेटिंग है, यहाँ पर आपको एपीआई की वगैरह भी मिल जाएगी। आप इजीली यहाँ से एपीआई की ले सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोडक्शन एपीआई की, और यहाँ पर पूरा कोड भी मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको इसका वेब यूआरएल जो है कॉलबैक के लिए वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ये पूरा का पूरा कंप्लीटली जो वेबसाइट है हम कैसे लाइव करेंगे वही हम आज के इसी वीडियो में कंप्लीटली सीखने वाले हैं। ओके, तो आपको इस वेबसाइट को लाइव करने के लिए आपको एक file डाउनलोड कर लेनी है। तो ये file आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। ये जो file है Phonepe Gateway new, okay, तो इस file का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड हो जाए file तो उस पर क्या चेंजेस वगैरह करना है उसे हम जानेंगे। ये मेरे पास file ऑलरेडी डाउनलोड है, इस पर हम राइट बटन क्लिक करके इसे हम एक्सट्रैक्ट file पर क्लिक करके जो है एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। ये file जो है अभी एक्सट्रैक्टिंग हो रही है। जैसे हमारा जो file है एक्सट्रैक्ट हो जाता है, इस पर हम क्या चेंजेस करेंगे वो भी हम देख लेते हैं। और यहाँ पर जो है file फाइनल तरीके से एक्सट्रैक्ट हो गई है। अब आपको इस file के अंदर जो भी चीज़ें चेंजेस है वो चेंजेस आपको विजुअल स्टूडियो जो सॉफ्टवेयर है इसे आपको डाउनलोड करके जो है इसे इंस्टॉल करके जो है पूरा का पूरा जो चेंजेस है हम इसी विजुअल स्टूडियो की मदद से करेंगे, क्योंकि बहुत सारी कोडिंग वगैरह है उसमें चेंजेस के लिए विजुअल स्टूडियो बड़ा ही अच्छा सॉफ्टवेयर है। ओके, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो एक्सट्रैक्ट file है इस पर हम डायरेक्टली ट्रैक कर देंगे इस तरीके से। ओके, तो आपको जो file मिली है वो विजुअल स्टूडियो में ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगी कुछ इस तरीके से। ओके, तो इसमें क्या क्या चीज़ें चेंजेस करना है वो सारी की सारी चीज़ें हम बताएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं Phonepe Gateway न्यू, ये सारी की सारी फाइलें यहाँ पर आ गई हैं और इसमें हम क्या चीज़ें चेंजेस करेंगे वो आपको यहाँ पर नीचे देखेंगे। हिट एक्सेस का एक file मिलता है, इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो ASATVINDIA dot com की जो वेबसाइट डली हुई है इसे आपको पूरा का पूरा कॉपी करना है और यहाँ पर एक सर्च बटन है या फिर कंट्रोल शिफ्ट एफ डालेंगे तो आपके सामने इस तरीके का एक सर्च बटन आ जाएगा। यहाँ पर यानी ऊपर जो सर्च बटन है यहाँ पर आपको इस वेबसाइट को पेस्ट कर देना है या फिर डायरेक्टली आप डाल भी सकते हैं ASATVINDIA dot com. Okay, जितनी जगह ये वेबसाइट है वो हाईलाइट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा का पूरा हाईलाइट हो गया है। ये ऊपर देख सकते हैं एक लाइनिंग चल रही है, ये जब तक बंद ना हो जाए तब तक हमें यहाँ पर इंतजार करना है। और नीचे आप देखेंगे रिप्लेस, जो भी वेबसाइट पर आप लाइव करना चाहते हैं उस वेबसाइट का नाम आपको यहाँ पर डाल देना है। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं 2kadam डॉट कॉम की जो वेबसाइट है इस पर हम लाइव कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो है अभी ये वेबसाइट पर लाइव नहीं है, लेकिन हम इसका यू आर एल को कॉपी कर लेते हैं 2kadam डॉट कॉम तक। ओके, डब्ल्यू डब्ल्यू को छोड़ देंगे, जैसा यहाँ पर आप देख सकते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू है ही नहीं, जितना है उतना ही हम यहाँ पर कॉपी पेस्ट करने वाले हैं। ओके, तो जब तक ये टाइम एंड नहीं हो जाता है तब तक हमें रुकना है। ओके, यहाँ पर आपको उस वेबसाइट का नाम लिखना है जिस पर आप लाइव करना चाहते हैं, जिस वेबसाइट पर, जैसे कि हम 2kadam डॉट कॉम पर लाइव करना चाहते हैं तो ऑटोमेटिकली जो ASATV INDIA की जगह में ये जो वेबसाइट है वो ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगी। यहाँ पर आपको रिप्लेस का एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे या फिर आपको कंट्रोल अल्ट और इंटर बटन प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक सारी फाइलें चेंज हो जाएंगी। रिप्लेस, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ASATV INDIA की जगह जो है 2kadam की जो वेबसाइट है वो सारी की सारी चेंजेस हो गई है। अब हमारा दूसरा काम जो file चेंजेस करना है वो है कॉन्फ़िगरेशन। यहाँ पर हम देखेंगे कॉन्फ़िगरेशन जो file है वो कहाँ पर है, उस पर हम क्लिक करके जो है इस पर जो डेटाबेस है इसको चेंजेस करना है। यहाँ पर जो upi, ऑल इन वन है इसको आपको चेंजेस करना है और एक नया डेटाबेस आपको अपने सी पैनल यानी कंट्रोल पैनल पर जहां पर आपकी अपनी वेबसाइट को होस्ट करना चाहते हैं, तो ये है भाई मेरा सी पैनल और यहाँ पर जो है डेटाबेस विजार्ड है, इस पर हम क्लिक करेंगे। ओके, और यहाँ पर हम एक जो है डेटाबेस तैयार करेंगे, जो भी नाम आप देंगे वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर upi पे, ओके, इसका नाम दे दिया और यहाँ पर हम नेक्स्ट करेंगे। ओके, तो यहाँ पर हम यही नाम को दे देते हैं upi पे और पासवर्ड में हम ये पूरा का पूरा कॉपी करते हैं।
और यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे। ओके, और यहाँ पर क्रिएट यूज़र पर हम क्लिक कर देंगे और यहाँ पर हम टिक कर देंगे और नीचे आप देखेंगे मेक चेंजेस, इस पर हम क्लिक कर देंगे। ओके, हमारा डेटाबेस जो है तैयार हो गया है। डेटाबेस को हम चेंजेस करेंगे तो यहाँ पर मैंने जो है उस डेटाबेस का नाम दे दिया जिसे हम चेंजेस करना है, जो file मैंने दिया हुआ है। ओके, तो हमने यहाँ पर दे दिया है और ये दो डेटाबेस नीचे हमने डाला हुआ है जो हमने अभी नया क्रिएट किया है डेटाबेस, तो उसी को हम यहाँ पर डाल दिए है ना। अब हम इसे कर देंगे रिप्लेस, रिप्लेस। ओके, तो हमारा जो डेटाबेस का काम भी है पूरा का पूरा फाइनली कंप्लीट हो गया है। ओके, अब आपको क्या करना है, इसे पूरा का पूरा सेव कर देना। अब आपको कुछ भी नहीं करना है, इसे क्या करना है, सेव कर देना और इसके बाद आपको इसे क्लोज कर देना है। ओके, अब हमारे सामने ये जो file है, अभी हमने इस पर जो चेंजेस कर रहे हैं विजुअल स्टूडियो की मदद से, अब इसमें पूरी की पूरी फाइलें जो है चेंजेस हो गई हैं। ओके, अब इसको क्या करना है, कंट्रोल ए करेंगे और इस पर राइट बटन क्लिक करेंगे और ऐड टू आर्काइव इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जिप file इसका क्रिएट कर लेंगे। ओके, तो इसी के अंदर एक जिप file हमारी जो है बन जाएगी। आपको अच्छे से दिखा देता हूँ, ये देखिए ये जिप file बन गई। अब आपको इसी जिप file को जो है अपलोड करना है अपने कंट्रोल पैनल पर। ओके, अब हम यहाँ पर अपलोड पर क्लिक करेंगे, सेलेक्ट करेंगे यहाँ से file. ओके, तो हमारी जो file है वो था होम पर यानी डेस्कटॉप पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं Phonepe Gateway न्यू, इस पर हम क्लिक करेंगे। इसके अंदर जो file हमने अभी जिप बनाई है ये देखिए, इसको हम यहाँ पर अपलोड कर देंगे ओपन। यहाँ पर ये जो file है अपलोड हो रही है और यहाँ पर जो है file अपलोड हो गई है। हम यहाँ पर जो है बैक पर चले जाते हैं। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं file जो है सही तरीके से अपलोड हो गई है। अब इसे हम एक्सट्रैक्ट कर लेंगे, राइट बटन क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट पब्लिक पे ही रहने देना है, एक्सट्रैक्ट file. और यहाँ पर जो है file एक्सट्रैक्टिंग हो रही है, तब तक यहाँ पर कुछ समय वेट कर लेते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं रिजल्ट फाइनली, और हमारे सामने जो है ये पूरी की पूरी file हमारे सी पैनल पर एक्सट्रैक्ट हो गई है। ओके, अब हमारा जो वेबसाइट है एक बार रिफ्रेश करते हैं, देखिए वाओ, हमारी वेबसाइट है फाइनल तरीके से लाइव हो गई है। लेकिन इस पे कुछ सेटअप करना है, जैसे कि अभी एसक्यूएल file, एसक्यूएल file आपको यहीं पर मिल जाएगी। यहाँ पर आप देखेंगे एक फोल्डर बना हुआ है एसक्यूएल नाम से। ओके, और डेटाबेस पे हम इस file को अपलोड कर देंगे एसक्यूएल file पर। ओके, तो वापस से हम सी पैनल पर जाएंगे और यहाँ पर हम पीएचपी एडमिन, और यहाँ पर हमने जिस नाम से बनाया हुआ है माईएसक्यूएल डेटाबेस, तो हम यहाँ पर उस file को इंपोर्ट कर देंगे।
ये रहा ओपन और इंपोर्ट। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी की पूरी file जो है यहाँ पर सेटअप हो गई है। ओके, अब यहाँ पर हम एक बार से रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, और हम लॉगिन पर जाएंगे और यहाँ पर एक नया अकाउंट क्रिएट करेंगे, क्रिएट अकाउंट, और यहाँ पर हम नाम वगैरह डालेंगे, जैसे कि यहाँ पर ASATV user registration successfully. Okay, अब दोबारा से हम यहाँ पर अपना अकाउंट को लॉगिन करेंगे, जो आईडी पासवर्ड हमने डाली है, लॉगिन सक्सेसफुली लॉगिन। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो डैशबोर्ड है वो फाइनल तरीके से लॉग्ड इन हो गया है। यहाँ से आप फ़ोन पे अकाउंट को जो है कनेक्ट कर सकते हैं। अभी लॉग आउट हो गई आईडी। ओके, तो यहाँ पर हम सबसे पहले एडमिन आईडी को लॉगिन कर लेते हैं। तो ऊपर आपको यूज़र नेम चेंज करना है, एड एम आई एन एडमिन करके एंटर कर देना है। ओके, और यहाँ पर आप अपना एडमिन आईडी को लॉगिन करिए, जहाँ से आप सारे मेंबर को एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर लॉगिन किया, यहाँ पर जो लॉग्ड इन है, अब यहाँ पर माय सब्सक्रिप्शन प्लान पर जाएंगे और देख सकते हैं ये वर्क करेगा इंस्टेंटली। ये हम बाय करेंगे 199 वाला प्लान, बाय प्लान, और ये ऑटोमेटिक Payment Gateway पर लिया है, ये देख सकते हैं। इस तरीके से आप कंप्लीटली जो है सेटअप कर सकते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आप जो है UPI Payment Gateway जो फ़ोनपे का है वो आप इजीली सेटअप कर सकते हैं।